नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं heart and mind power YouTube channel. So दोस्तों, सबसे पहले अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे प्रेस कर लेना, ताकि आप कोई भी किसी भी तरह की वीडियो मिस ना कर सको। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर एक है, मौर्य वंश का संस्थापक कौन था? मौर्य वंश का संस्थापक कौन था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों चंद्रगुप्त मौर्य। चंद्रगुप्त मौर्य मौर्य वंश का संस्थापक था। कौन सा तत्व सूर्य में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है? कौन सा तत्व सूर्य में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा हाइड्रोजन। हाइड्रोजन सूर्य में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर तीन है, होम्योपैथी के संस्थापक कौन थे? तो इसका आंसर है हैनीमैन। हैनीमैन होम्योपैथी के संस्थापक थे। नेक्स्ट है, हरियाणा हरिकेन के नाम से कौन प्रसिद्ध है? हरियाणा हरिकेन के नाम से कौन प्रसिद्ध है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों कपिल देव। कपिल देव जी हरियाणा हरिकेन के नाम से प्रसिद्ध है। काजीरंगा नेशनल पार्क कहां स्थित है? असम में। असम में काजीरंगा नेशनल पार्क स्थित है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध चीनी यात्री ह्वेनसांग किसके शासनकाल में भारत आया था? प्रसिद्ध चीनी यात्री ह्वेनसांग किसके शासनकाल में भारत आया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा हर्षवर्धन। हर्षवर्धन। क्वेश्चन नंबर सात है, पृथ्वी की बहन या पृथ्वी का जुड़वा ग्रह किसे कहा जाता है? पृथ्वी की बहन या पृथ्वी का जुड़वा, जुड़वा ग्रह शुक्र ग्रह को कहा जाता है, शुक्र ग्रह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोसांग उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? लोसांग उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? सिक्किम में। आंसर है दोस्तों सिक्किम में। क्वेश्चन नंबर नौ है, विश्व का सबसे छोटा फूल कौन सा है? विश्व का सबसे छोटा फूल कौन सा है? तो इसका आंसर हो जाएगा वुल्फिया। वुल्फिया विश्व का सबसे छोटा फूल है। विश्व का सबसे बड़ा फूल कौन सा है? तो इसका आंसर है दोस्तों रेफेलेशिया। रेफेलेशिया विश्व का सबसे बड़ा फूल है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? तो सही आंसर हो जाएगा यकृत। यकृत मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है। क्वेश्चन नंबर बारह है, बाबरनामा किस भाषा में है? बाबरनामा तुर्की में है। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों तुर्की। तुर्की में बाबरनामा लिखा है। क्वेश्चन नंबर तेरह है, भारतीय संविधान कब लागू हुआ था? भारतीय संविधान 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ था। 26 जनवरी 1950। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध चीनी यात्री फाहियान किसके शासनकाल में भारत आया था? प्रसिद्ध चीनी यात्री फाहियान चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में भारत आया था। तो इसका आंसर हो जाएगा चंद्रगुप्त द्वितीय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीबी का मकबरा कहां स्थित है? बीबी का मकबरा औरंगाबाद महाराष्ट्र में स्थित है। तो सही आंसर है दोस्तों औरंगाबाद महाराष्ट्र।
बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, विद्युत धारा का एसआई मात्रक क्या है? विद्युत धारा का एसआई मात्रक क्या है? सही आंसर है एम्पियर। एम्पियर विद्युत धारा का एसआई मात्रक है। नेक्स्ट है, अजात शत्रु किसका पुत्र था? अजात शत्रु किसका पुत्र था? तो सही आंसर है बिंबिसार। बिंबिसार का पुत्र था। नेक्स्ट है, विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किसने की थी? विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किसने की थी? तो सही आंसर है हरिहर एवं बुक्का ने 1336 ईस्वी में, हरिहर एवं बुक्का ने। क्वेश्चन नंबर 19 है, वाटर पोलो टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? वाटर पोलो टीम में सात खिलाड़ी होते हैं। तो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों सात। क्वेश्चन नंबर 20 है, टेंडन किसे जोड़ता है? टेंडन किससे जोड़ता है? तो इसका आंसर है मांसपेशी को हड्डी से जोड़ता है। टेंडन मांसपेशी को हड्डी से जोड़ता है। क्वेश्चन नंबर 21 है, हड्डी से हड्डी के जोड़ को क्या कहते हैं? हड्डी से हड्डी से जो जुड़ा हुआ जोड़ होता है दोस्तों उसको क्या कहते हैं? उसको लिगामेंट्स कहते हैं, लिगामेंट्स। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, एनिमोमीटर को, एनिमोमीटर से क्या मापा जाता है? एनिमोमीटर से क्या मापा जाता है? तो वायु की गति मापी जाती है एनिमोमीटर से। क्वेश्चन नंबर तेईस है, भारत के संविधान की आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाएं हैं? भारत के संविधान की आठवीं अनुसूची में बाईस भाषाएं हैं। तो आंसर है दोस्तों बाईस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? सही आंसर हो जाएगा छह वर्ष का, छह वर्ष का कार्यकाल होता है। शुष्क बर्फ किसे कहा जाता है? शुष्क बर्फ किसे कहा जाता है? तो ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को शुष्क बर्फ कही जाता है, ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को। तो बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 26 है, वांडीवाश का युद्ध कब और किसके बीच हुआ था? वांडीवाश का युद्ध कब और किसके बीच हुआ था? तो इसका आंसर है दोस्तों ब्रिटिश और फ्रेंच के बीच 1760 में, जिसमें ब्रिटिश ने फ्रेंच को हराया था। 1760 में ब्रिटिश और फ्रेंच। क्वेश्चन नंबर 27 है, मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन सी है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा स्टेपिज, कान में जो हड्डी होती है दोस्तों स्टेपिज की हड्डी। मानव शरीर की सबसे बड़ी हड्डी कौन सी है? तो इसका आंसर हो जाएगा फीमर, जांघ की हड्डी, फीमर जांघ की हड्डी। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, भारत के समुद्री मार्ग की खोज किसने की थी? भारत के समुद्री मार्ग की खोज किसने की थी? सही आंसर हो जाएगा Vasco da Gama, Vasco da Gama. Question number तीस है दोस्तों, सांची स्तूप का निर्माण किसने करवाया था? तो इसका आंसर हो जाएगा अशोक ने। सांची स्तूप का निर्माण अशोक ने करवाया था। सो दोस्तों अगर थोड़ी सी भी वीडियो इन्फॉर्मेटिव और अच्छी लगी हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। ऐसी ही दोस्तों बहुत सारी वीडियो हम लगातार लेके आ रहे हैं। मिलते हैं नई वीडियो नए टॉपिक के साथ।